आज मैं फिर से आप लोगों के लिए बहुत ही आसान और इजी सा मेकअप लेकर आई हूँ। बहुत ही low budget makeup है और इस मेकअप को मैंने लैक्मे के Foundation से क्रिएट किया है, जो कि बहुत ही लो बजट में आता है और इस मेकअप में मैंने बहुत ही कम प्रोडक्ट को यूज किया है। इस मेकअप को आप पार्टी गेस्ट मेकअप भी कर सकते हो और ब्राइडल पर भी इस मेकअप को आप कर सकते हो। तो ये देखिए, जिनकी नई नई शादी होती है, शादी के बाद जो ब्राइडल होती हैं वो कैसे करें Everyday makeup, वो भी इस लुक को क्रिएट कर सकती हैं। और इसको आप पार्टी गेस्ट मेकअप भी कर सकते हो या फिर किसी भी पार्टी या इवेंट्स, जैसे कि फेस्टिवल सीजन स्टार्ट है तो आप जो है फेस्टिवल पर भी इस मेकअप को क्रिएट कर सकती हैं। Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सबसे पहले अपने फेस को वॉश करना है और फेस को वॉश करने के बाद आपको अप्लाई करना है मॉइस्चराइजर। और जी विंटर सीजन स्टार्ट है तो आपको जो है मॉइस्चराइजर ज़्यादा क्वांटिटी में अप्लाई करना है ताकि आपकी जो स्किन है वो ड्राई ना पड़े। और आपकी जो है स्किन ड्राई है तो मैं आपको बताती हूँ आपको क्या यूज करना है। तो यहाँ पर जो है मैंने जोए की क्रीम ली है एज अ मॉइस्चराइजर। आपके पास जो भी मॉइस्चराइजर है आप अप्लाई कर सकते हैं और नहीं है तो आप भी मेरी तरह जोए की क्रीम या फिर कोई भी क्रीम वगैरह ले सकते हो। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर जो है गुड वाइब का फेशियल ऑयल लिया है और इससे क्या होगा, हमारी जो स्किन ड्राई होती है, हमारा फेस ड्राई ड्राई दिखता है। और वैसे भी जो है विंटर सीजन स्टार्ट है तो जो है इससे हमारा जो फेस है वो ड्राई नहीं पड़ेगा। आपको भी इस चीज़ की प्रॉब्लम है, यानी कि आपका जो फेस है वो ड्राई रहता है, तो आप कोई भी फेशियल ऑयल ले सकते हो। और जी अब बारी आती है primer की। तो यहाँ पर मैंने जो है एन वाई वे का primer लिया है। आपके पास जो primer है वो आप यूज कर सकते हो और आपके पास primer नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का भी यूज कर सकते हो। तो ये देखिए मेरे पास एन वाई वे का तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको भी जो है लो बजट में कोई primer चाहिए तो आप जो है एन वाई वे का ले सकते हो। सभी प्रोडक्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो ये देखिए आपको primer लगाने के बाद कम से कम दो से तीन मिनट अपने फेस को जो है रेस्ट के लिए छोड़ना होता है। तो इतने हमारा जो primer है वो सेट होता है तो हम अपनी आईब्रो को फिल कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने मिस रोज का जो है आई मतलब ये आईलाइनर है, जेल आईलाइनर, तो मैं उससे ही जो है अपनी आईब्रो को फिल कर रही हूँ। तो आपके पास जो भी जो है लाइनर है तो लाइनर से करें, आपके पास काजल है तो काजल से करें, आपके पास जो है आईब्रो पैलेट है तो आप उससे भी अपनी आईब्रो को सेट कर सकते हैं।
और ये मैंने स्विच वीटी का कंसीलर लिया है। इससे मैं अपनी आईब्रो को शेप दूंगी, जो कि मेरी आईब्रो टेढ़ी मेढ़ी हो गई है, तो मैं इसको जो है इससे हाइड कर लूँगी अच्छे से। और अपनी जो आइस है, आइस पर भी इसको अच्छे से अप्लाई करूँगी ताकि जो हमारा आइस मेकअप है वो काफ़ी अच्छा लगे और नीट एंड क्लीन दिखे। तो ये देखिए, आपको जो भी आपके पास कंसीलर है तो ठीक है, नहीं है तो आप Foundation को भी एज अ कंसीलर यूज कर सकते हो। और जी मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से इसको अच्छे से जो है ब्लेंड कर लेना है। तो जैसे कि मैं कर रही हूँ वैसे आपको भी कर लेना है। आप हाथ से भी कर सकते हो, ब्यूटी ब्लेंडर से भी कर सकते हो। आपके पास ब्रश है तो आप ब्रश से भी अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो। और अब हम अपना आइस मेकअप करेंगे। तो ये मेरे पास मिस गोल्ड की पैलेट है जो कि बहुत ही अच्छी है, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगती है। इसमें काफ़ी सारे शेड है। तो देखिए, आपको अपनी आउटफिट के अकॉर्डिंग जो है आइस मेकअप करना होता है, या जो भी आपको पसंद है वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है मैंने डार्क पिंक कलर लिया है और उसको जो है मैं क्रीज लाइन पर जो है लगाऊंगी, यानी कि ब्लेंड करूंगी। तो ये देखिए, आपके पास ब्रश है तो आप ब्रश से करें, आपके पास ब्रश नहीं है तो आप फिंगर से भी कर सकते हो। और जी आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको जो है ब्लेंड अच्छे से करना है ताकि आपको जो है अच्छा सा लुक मिले। तो ये देखिए, मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। और उसके बाद जो है मैं ये मैंने मिस मिस रोज की ये आईलाइनर है जो कि मैंने आईब्रो फिल की थी। तो ये मैं जो है एक ब्रश की हेल्प से आउटर कॉर्नर पर लगाऊंगी इसको। मैं थोड़ा सा अलग सा लुक कर रही हूँ, यानी कि अलग सा जो है आइस मेकअप कर रही हूँ अपने आइस पर। तो आपको जैसा अच्छा लगे वैसा आप कर सकते हो, या फिर जैसा आपका आउटफिट है वैसा आप कर सकते हो। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। आप फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हो, ब्रश है आपके पास तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हो। और इनर कॉर्नर पर जो है मैंने थोड़ा सा डार्क पिंक यानी कि सिमरी कलर सा लगाया है मैंने, डार्क थोड़ा डार्क लाइट पिंक दोनों मिक्स करके अच्छे से लगा लिया है। और मेरे जो आइस मेकअप होते हैं बहुत ही सिंपल होते हैं। तो ये देखिए, हमारा जो आइस मेकअप है वो कंप्लीट है। और जी अब मैंने जो है आईलैशेस लगा ली है जो कि मैंने ऑफ कैमरा लगाई है। और आपको नहीं आती है आईलैशेस लगानी तो उसका जो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, तो उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगी, तो आप चेकआउट कर लेना। और यहाँ पर मैंने लाइनर भी लगा ली है। और अब बारी आती है हमारी बेस की। तो बेस के लिए हमने लिया है लैक्मे का Foundation जो कि 120-30 रुपये में आ जाता है। आज का मेकअप हम उसी से करने वाले हैं। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा Foundation अपने हाथ पर लिया है और डॉट डॉट करके अपने फुल फेस पर लगाऊंगी।
तो आपको भी ऐसे लगा लेना है और आपको जो है, क्योंकि Foundation जो होता है, यानी कि लैक्मे का जो Foundation होता है, वो बहुत ही जो है लेडीज़ों के पास होता है और बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे थे मेरे पास कि हमारे पास लैक्मे का Foundation हम कैसे यूज करें। तो देखिए, जिसको अच्छा लगता है ठीक है, जिसको नहीं अच्छा लगता तो आपकी विश है, यानी कि आपकी चॉइस है, आपको जो Foundation अच्छा लगता है आप वो यूज कर सकते हो। क्योंकि कुछ लेडीज़ से जो हैं बहुत ही मतलब कम प्रोडक्ट रखना पसंद करती हैं या फिर लो प्रोडक्ट यूज करती हैं, तो उनके लिए बेस्ट है लैक्मे का जो Foundation है। तो यहाँ पर मैंने जो है अपने Foundation को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और आपकी ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए। और इसके बाद जो है अब मैं अपने Foundation को जो है सेट करूँगी। तो उसके लिए मैंने कॉम्पैक्ट लिया है जो कि लैक्मे का है, तो उससे मैं जो है अपने बेस को तैयार कर लूँगी, यानी कि सेट कर लूँगी। तो देखिए विंटर सीजन है तो आपको जो है यहाँ पर पाउडर यानी कि पाउडर जो है compact powder वो आपको कम लगाना होता है, ज़्यादा नहीं लगाना है, वरना तो आपका जो मेकअप है वो केक ही हो जाएगा, फटाफटा होगा या फिर ड्राई जो है हो सकता है आपका फेस। तो ये देखिए अब बारी आती है हमारी कॉन्टोरिंग की। तो हम यहाँ पर स्विच बीटी की पैलेट ले रहे हैं जिसमें जो कि कॉन्टोरिंग है, ब्लश है, हाइलाइटर है। तो जो है मैं सबसे पहले कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। देखिए आपका फेस जो है आ, मतलब राउंड है, तो आपको जो है थोड़ा मतलब कंटोरिंग थोड़ी अलग तरीके से करनी पड़ेगी। आपका जो फेस है वो थोड़ा लंबा टाइप का है तो आपको जो है कंटोरिंग अलग तरीके से करनी पड़ेगी। आपको नहीं आती है तो आप मुझे बताना कमेंट्स करके, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगी। तो ये देखिए मैंने जो है कंटोरिंग कर ली है और अब जो है मैं ब्लश लगा रही हूँ सेम पैलेट में से। तो देखिए, और इसके बाद जो है मैं सेम पैलेट में से हाइलाइटर लगाऊंगी। तो हाइलाइटर लगाने से पहले मैं जो है फिक्सर का यूज करती हूँ, यानी कि makeup fixer को जो है मैं अपनी वीडियो में दो बार यूज करती हूँ। एक तो मैं हाइलाइटर लगाने से पहले और एक जब मेरा मेकअप कंप्लीट हो जाता है तब भी जो है मैं makeup fixer का यूज करती हूँ। तो ये देखिए मैंने जो है ब्रश लिया है और ब्रश पे भी मैंने थोड़ा सा स्प्रे किया है, यानी कि makeup fixer को लगाया है ताकि जो हमारा हाइलाइटर है वो काफ़ी अच्छा जो है लगे और सेट भी हो जाए। तो ये देखिए मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर को और ये स्विच बीटी की पैलेट है, इसका भी लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूँगी। तो अच्छे से हम अप्लाई कर लेंगे। और मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो ये देखिए अब हमारी बारी है लिपस्टिक अप्लाई करने की। तो यहाँ पर जो है ये स्विच बीटी की लिपस्टिक है और ये इसका कलर जो है मजेंटा कलर है, इसका भी लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूँगी।
तो ये देखिए मैं अच्छे से जो है यहाँ पर आज मैं लिप लाइनर का यूज नहीं कर रही हूँ, डायरेक्ट जो है लिपस्टिक को अप्लाई कर रही हूँ। आपको जो है परेशानी है लिपस्टिक लगाने में तो आप जो है लिप लाइनर या फिर ब्रश का भी हेल्प ले सकते हो। तो देखिए अच्छे से मैं इसको अप्लाई कर लूँगी। और मेकअप से रिलेटिव बहुत सारी वीडियो है मेरे चैनल पर, मेकअप से जैसे लाइट मेकअप, हैवी मेकअप, तो आप जाकर चेकआउट कर लेना। और भी बहुत सारी वीडियो है हेयर से रिलेटिव, ब्यूटी से रिलेटिव, तो आप मेरे चैनल को जाकर चेकआउट कर लेना। तो ये देखिए हमने लिपस्टिक को अप्लाई कर लिया है। और जी अब मैं लास्ट में जो है एक यानी कि फिक्सर लगाऊंगी और काजल लगाऊंगी। तो ये देखिए ये लोकली काजल है जो कि मैं अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि हम हैवी मेकअप करते हैं तो काजल ना लगाएं ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो ये देखिए मैं अच्छे से जो है काजल लगा लूँगी। और काजल लगाने के बाद मैंने एक ब्रश की हेल्प से जो है जो मैंने pink colour, dark pink colour मैंने क्रीज एरिया पर लगाया था, वही कलर से मैंने जो है अच्छे से ब्लेंड कर लिया है नीचे लाइन पर। तो ये देखिए ये मेरा फाइनल लुक है। ये मैंने ज्वेलरी पहनी है और हल्का सा मैंने हेयर स्टाइल बनाया है। तो ये मेरा फाइनल लुक है। आप लोगों को कैसा लगा तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो ये देखिए और ऐसी ही बहुत प्यारी प्यारी वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, तो आप जाकर चेकआउट ज़रूर करना। तो ये देखिए, और ये मेकअप कहीं भी नहीं जाएगा, इतनी जल्दी मेकअप नहीं हटेगा, काफ़ी अच्छा होता है। क्योंकि कुछ मुझे ये बोलते हैं कि लैक्मे का जो फाउंडेशन होता है वो अच्छा नहीं होता है, बट ऐसा कुछ नहीं है, अच्छा होता है। तो चलिए फिर मिलती हूँ ऐसे ही प्यारी प्यारी वीडियो के साथ, तब तक के लिए।